नमश्कार मांशी मांश्रेकर इंटेरे डीजैनर और आप सभी जम देख रहेेट इस इंटेरे इस शानल में बहुती स्वागत हैं और शुरुवात करेंगे माता झी का नाम लेके जय माता दी तो आज है नवरत्री का छौथा दिन और आज का ग Character है रेड कलर तो आज हम देखेंगे ये red color हम लोग interior में कैसे और कहा पर यूज़ कर सकते हैं और exactly red color क्या indicates करता है तो देखते रहे हैं ऐसी interior channel और आप मेरे channel को like, share और subscribe जरूर कीजे Normally आप देखेंगे तो red color is a primary color और red color को blood color का कहा भी जाता है red color is a color of aggression, red color is a color of passion, red color is color of love red color also indicates the quality of leadership also red color के strong और solid color होने के बज़े से ये normal interior में again जहां पर आपको कोई भी चीज़ highlight करनी है वहां पर यूज़ किया जाता है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये solid color होने के बज़े से आपको आपके interior में इसका proportion approximately 20 to 30% रखना है और उसको कौन से ऐसे अगर लेते हैं तो उसका जो impact है जो उसका जो strongness है वो mild हो जाता है और उसका view काफी अच्छा आता है अभी आप यहां पे जैसे मैं आपको जो फोटो दिखाने वाली हो उसमें मैंने अगें red और white color का kitchen दिखा हुआ है तो आप उसमें देखेंगे तो red का इंपक्त कम करने के लिए अगें मैंने उसको white के साथ लिया हुआ तो आप ऐसे ही red color आपके इंटिरेर में यूज़ कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं ऐसे ही कुछ red color और उसके साथ कौन से ऐसे combination यूज़ किया है जादा करके red color के साथ white combination यूज़ होता है कुछ देखते है है ऐसे ही कुछ इंटिरेर के पिक्स red color के लिए एक famous quote है वो है red color is a color of fire हाँ दूस्तों आपको आज मैंने आपके साथ ये red color के कुछ टिप शेर के अगर वो आपको अच्छे लगे तो आप नीचे comment box में मुझे जरू लिखे बेच सकते हैं और आपके कुछ अर्जके episode में और जानते हैं की ब्लू कलर इंटिरेर में हम लोग कहा पे यूज़ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स हम मैं आपके साथ जो भी इंटिरेर के टिप शेयर कर रहें आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ हमारी वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आ जाए